देखो ये क्वेश्चन क्या है, कैलकुलेटिव है, पर इसको सॉल्व करने का अप्रोच क्या होना चाहिए आपके पास। इसका सम हमें बताना है और ये जो क्वेश्चन है हमें जीपी में दिया गया है। तो जीपी का जो सम क्या होता है, एस एन इक्वल्स टू क्या होता है, ये होता है आपका ए आर के power N minus one upon में आर माइनस का वन। ये क्या होता है, फर्स्ट टर्म होता है। फर्स्ट टर्म कितना है यहाँ पर, तीन है। आर कॉमन रेशियो होता है। अब तीन के पावर वन है और तीन के पावर टू है, तो इसका रेशियो क्या आएगा, तीन आएगा। और एन क्या है, टोटल नंबर ऑफ टर्म कितने हैं, आठ है। माइनस का वन अपॉन में हो जाएगा कितना आपका टू, आर माइनस का वन टू। अब देखो इस वैल्यू को सॉल्व करना है आपको, कैसे करोगे सॉल्व। इस तीन के पावर आठ को मैं इस तरीके से लिख सकता हूँ, तीन के पावर तीन गुना तीन के पावर तीन गुना तीन के पावर टू, बिल्कुल लिख सकता हूँ। तीन के पावर तीन सत्ताईस होता है, तीन के पावर तीन सत्ताईस होता है, और तीन के पावर दो कितना है, नौ होता है, और ये माइनस का वन है। अगर मैं आपसे ये बोलूँ कि यूनिट डिजिट यहाँ से चेक कर लेते हैं, यूनिट डिजिट मैं चेक करूँगा तो सात सत्ते उनचास, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी और एक माइनस एक जीरो और तीन गुना जीरो जीरो, यानी कि यूनिट डिजिट जीरो आना चाहिए। तो एक ऑप्शन खत्म, डी एस लगा कर देखते हैं। अगर मैं डी एस लगाता हूँ तो सात दो नौ, सात दो नौ, नौ कैंसिल, माइनस वन और थ्री है, थ्री इंटू वन करेंगे थ्री, यानी कि डी एस तीन आना चाहिए। आठ दो दस, यहाँ पर तीन, ये ऑप्शन हो सकता है आपका। ये देखो आठ चार बारह, ये आठ चार बारह, यानी कि इसका भी तीन आ रहा है, ये भी हो सकता है। छः छः बारह पाँच पंद्रह, सॉरी छः छः बारह पाँच सत्तर, सात एक आठ आ रहा है, यानी कि ये नहीं हो सकता। अब दो में आप फंसेंगे, यहाँ पर भी आप फंस नहीं सकते। यहाँ पर आप देखो क्या कर सकते हो, बाहर ये तीन है तो सत्ताईस तीन कितना होता है इक्यासी, यहाँ पर भी इक्यासी आएगा और यहाँ पर कितना आएगा आपका सत्ताईस, और ये माइनस का थ्री। अब इसको अस्सी अस्सी भी लोगे ना तो इसका मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा चौंसठ सौ, और देखो यहाँ पर तो बत्तीस सौ ही है, तो जाहिर सी बात है जब यहाँ पर चौंसठ सौ आ रहा है तो बत्तीस सौ तो होगा नहीं, चौंसठ सौ से ज़्यादा ही वैल्यू होगी। तो एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। तो कैलकुलेशन आपको इस तरीके से करनी होगी, पूरे सॉल्व यानी कि गुना भाग करने की जरूरत नहीं है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ठीक है।